कि असलाव वालेकूम व्लेकूम पारवीज पकवान आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टन जलीवी यह पैकेट वाली जलीवी बहुत ही रसीली और कुरकुरी बनकर रेडी होती है तो चलिए फ्रेंज बनाते हैं यहां पर मैंने प्रिया ब्राइड का इंस्टन जलेवी मिक्स लिया है यह 200 ग्राम का पैकेट है और इसकी जो MRPA कीमत है तो देके 55 रुपीज है पैकेट लेने के पहले इसके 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 जरूर चेक करें और इसमें देखें मेडियम साइज की 40 से 50 जली बनकर रेडी होती है तो चली बनाना स्टाट करते है तो सबसे पहले हम इसके लिए यहां पर हम 2 CUP शक्र लेंगे आओ जिस कब से हमने शक्र लिए उसी कब से आँसमें पानी मिलाएंगे 1.5 CUP कि अभी देट कप पानी इसमें मैंने डाल दिया है गैस को ऑन कर देंगे शक्र को मेल्ट ओने देंगे शक्र को स्टर करके मैट कर लेंगे शकर मेल्ट हो चुकी है अब हम इसमें एक आदा नीबू करद डालेंगे ताकि चाशनी हमारी बनने के बाद में जमिन नहीं और इसे 10 मिनट हम पकने देंगे तो जब तक चाशनी हमारी बॉयल हो रही तब तक हम जलीवी का बैटर बना लेते हैं कि पैकेट को खोल लेंगे इसमें से पाउडर निकाल लेंगे तो यहां पर मैंने एक मेजरिंग कप लिया है इससे हम पाउडर लेंगे आप कोई भी कप या कटोरी का यूज़ कर सकते हैं इससे लेने के लिए हैं तो यह देखिए दो कप पाउडर है इसमें हमने पूरा बैकेट स्कीआ हे जिए हैं । दो कप पाउडर के लिए हम इस में एक कप और ऊपर एक चौथाई कप पानी इसमें हमें मिलाना हैला Finnish puisqu से पानी ले रहे हैं तो kids कप फिफिटी मिल पानी डाढ़ेंगे और इसे मिक्स करेंगे इसमें हमें लांस नहीं बनने देना है अब एक कप मेने डाल दिया है और एक चौथा ही कप पानी में लूँगी और इसे भी थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल लेंगी इसका हमें एक स्मूध सा और एक लंफरी बैटर इसका बना कर रड़ी करना है अब यह पूरा मैंने वन एन वन फूद कप पानी इसमें डाल दिया है तो यह देखिए इस तरह का स्मूध बैटर हमें बनाना है इसका बैटर हमारा बहुत ज़्यदा गाड़ा भी नहीं और बहुत ज़्यदा पतला भी नहीं बनना चाहिए इस तरह से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर हमें बना कर रड़ी करना है अब यह बैटर रड़ी हो चुका है इसे ढप करके 15 मिनट हम रेस्ट पर रखेंगे हमारी चाष्णी भी पगगाई है हाँ ठोड़ो से गारी होने तकी पकाना है चिपचीपी देखी है शहर जैसी कंसिस्टेंस्टेंसी आने तक इसे हम पकाईगे भूऺ ज़एदा एक तार या दो пять की चाशणिया में नहीं रिए चाशनी रेड देते हैं तेल हमगवने के लिए रखेंगे जलीब्या बनाने के लिए उसे्ट कर भी यूज कर सकते हैं तो मैंने यहां पर रिफाइंड ओयल लिया है ग्यास को आंकर देते हैं तेल को हम गरम होने देते हैं तो जब तक हमारा तेल गरम हो रहा है तब तक हम जलेविया बनाएंगे तो यह बैटर देखें आप यहां पर 15 मिर्ट हमने रखा था इसे सेट हो चुका है अच्छे से अब जलेविया बिनाने के लिए मैं यहां पर यहां पर जलेवियम बनाते हैं तो उसके साथ में जलेवियम फ्री आता है उसके ओपर देखें मार्ड भी है और उसमें बैटर भरिये आने चीसे होल करके जलेविया बनाई है तब यह बैटर हम जलेवि मेकर में डाल देंगे तेल हमने गरम होने के लिए रख दिया था अब तेल हम यहां पर मेडियम होट लेंगे बहुत ज़्यादा गरम नहीं करेंगे तेल को अब गरम हो चुका है ग्यास को मैंने लोग पर कर लिया है अभी जलेविय बनाई हैं स्टार्ट करेंगे तो एक बार में जितने जलेविया कडाई में बैट थी है उतनी हम इसमें अब इंचलेवे को महिए डी फ्राइए करना है और इसे हमें लोफ लेम पर फ्राइए करना है और इनने हम पलट कर तब तक फ्राइए करेंगे जब तक कि यह कुर्पुरी नहीं हो जाती है और इसमें अच्छा सा गोल्डन ब्रॉं कलर नहीं आ जाता इस तरह से पलट कर हमें दोनों साइट से एक गोल्डन ब्राउन तक फ्राय करते रहना है तो यह देखिए अब जलेबिया हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और बहुत ही अच्छे से कुरकुरी फ्राय हुई है बस ऐसे ही कलर हमें आने देना है और एक्स्ट रॉयल को इस तरह से हमें निकाल कर से प्लेट में रब देना है और इसी तरह से बागे की जलेबिया फ्राय कर लेंगे अब इन जलीवियों को देखिए हमें चाशनी में डालना है तो यह देखिए कितने कुरकुरी से फ्राई हुई है अब इन जलीवियों को हलकी गरम चाशनी में डालेंगे अगर चाशनी थंडी हो गे रहेंगी तो इसे हलका सा गरम कर ले और तभी इसमें डाले और बहुत ज़्यादा गरम और या फिर बहुत ज़्यादा थंडी भी नहीं होनी चाहिए हमारी चाशनी तो जलेबी अच्छे से नहीं बनेगी हलकी गरम चाशनी में ही जलेबियों को डालना है डाल करके इन्हें इस तरह से डिप करना है दोनों साइट से पलट कर इसे चाशनी में डिप करेंगे और इसे चार मिनट हम चाशनी में ऐसे ही रहने देंगे यहाँ पर चार मिनट हो चुके है जलीब्यों ने चाशनी को अच्छे से सूख कर लिया है हम देखे इसमें कितना प्यारा कलर आया है जलीब्यों का हमारे हमने कोई भी इसमें कलर या फिर केसर नहीं मिला आया है और यह हमारी इंस्टन जलीब्या बनकर रड़ी है तो मैं आपको दिखाते हूं कितनी कुर्कुरी और दूजी हमारी बिले भी आप बन रही है तो फ्रेंस आप भी जरूर से इस बाट राइब करें और में खरमेंट करको जब बता है आपको मेरी रेशिपी कैसे लिए रेशिपी को लाइक और शेयर करना ना दो है जाथ में चानल को सब्सक्राइब कर ले और लिटिस वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को बीट कर ले तो मिलते हैं एकसी